तुरफ यह जा रहा हम वह बाई तेंक यूव तेंक यूव ओके जो खीचना पड़ेगा लगता है एगाइज इस इस हिमांचु एड वेलकम बैक तो दी चैनल आई होप आप लोग सभी अच्छे होंगे और सेफ होंगे तो आज फिलाल हम जा रहे हैं हल्दवानी से रामनगर और रामनगर में जाने का मकसद है कि वहां है जिम कॉर्बेट नैसनल पार्क और फिलाल मैं खड़ा हूँ अभी भाख़डा बिरिच पे जो की काफी फेमस है हल्दवानी में अगर आप हल्दवानी को जानते हो सबसे पहले काड़ो काम में काव आई थी यह सारी इसे आपको आगे मिलने वाली है अरे भाई साब अरे भी निकल रहा हूँ मुझे मास ते दिया रहे मैं मास ला ना भूली पहाडियों का सहर हल्दवानी जिसकी खोज चौदवी सतादी में तेरा सो सन में हुई थी और इसे ना कुमाओ रिजन का इंट्री पॉइन भी माना जाता है एंटी सिट्क्री कुमाइब के ariosभी यानने पर फिलाल में आजी के रामने स вещи घएक तो फिलाल मैने जिंक ल कषए आती यहां बलंग चोने तो पहले हों नहीं कुर्य पर फ़रे जवाने काम टाम्यों ना इंज्द hak ले घंड़ परमानी किर ऱैसे बताती कि आ यहां पर हल्दू के पेड हुआ करते हैं तब से इसका नाम हल्दवानी पड़ गया तो ऐसी तीरे तीरे और भी अमेजिंग चीजे आपको हल्दवानी के वार में पता लगने वाली है तो वीडियो में पने रहे हैं यहां पर जगली जानवर आते रहते हैं तो कहीं जगा पर बोर्ट भी लगे वहें कि अवेर ऑफ एनिमल्स क्योंकि यहां से रोड से उख रहते हैं कभी आपको डियर दिख जाएगा एक जवानी में तो यहां पर जगली हाती भी भी बहुत अदा आया करते थे बट अब अर्फिलाल हम पहुच गये हैं रामनगर शहर यह जगी आप दो देख रहे हूँ यह है वह बस अच्जा यहां पर आएगा आपको बहुत चलती रामनगर के लिए यहां पर आ के कोड़ती है सबसे अच्छी बात कि यहां पर मुझे घूमने वाली है तो फिलाल भी देखते हैं प्रोपर्टी क्या है सीन आपर अभी अंदर जाके मैं थोड़ी इंक्वारी वगएरा करी तो सबसे अच्छी बात कि यहां पर मुझे मिल गए हैं समर्थ जी इन से मेरी बात्चीत हुई और काफी मज़ा आया बात करके पता लगा कि यह सारी प्रोपर्टी यही देखते हैं और इसके अलावा नके और भी बहुत सारी प्रोपर्टी है और कई सारे प्लैंस हैं हाँ पर तो काफी अच्छा लगा एक ट्यूनिंग सेट हो गई है तो अभ इनके अधी प्लैंस है कि इसी इरिया में जहां पर इसका नाम के तर इसका कॉर्बट ट्री रिजॉर्ट करके है यह प्रोपर्टी तो इसमें लोग यहां पर और अर्गनिक फार्मिंग करने वाले हैं और तो एक एक एक्स्पोर करने के लिए लिए जिससे सबोस फैमिली आ पर कर सकते हैं जो मुझे काफी पसंद आया प्लैन कि अगर आप मधा उस में रह रहे हो और जिस इमेजन कि आप सुबह उठ रहे हो खुदी इनो गाजर मुली उखाड रहे हो सबजी उखाड रहे हो और उसी को फिर इनो किचन में जाके बना रहे हैं और फिर अपनी अलग एक महौल बन जाता है और अलग ही और अगनिक इन्वार्मेंट बन जाता है और एक अलग मजा आता है उसका अलग एक्स्पिरियंस है आप अगर कभी भी फूचर में इसा प्लान करेंगे तो आप जरूर यहां आना मैं इनके सारी कॉंट डिटेल्स आपको डिस्रिप में यह रूम दे रहे हैं मेरा भी प्लान यहीं रुकने का था इसी रीजन की वज़े से बट जैसे कि हुआने बताया कि दूसरी जगा तो दूसरी जगा जाएंगे यहां पर आप देखोगे काफी स्पेसियस है फर्स्ट फॉल और दूसरी चीज जिन होना हर टेबल की पुरा और यहां पर कोषी रिवर बहरी है और यहां से अगर अंदर सलिया तो आपर हो जाती आपकी रामनेगर वे इंटरी तो अगर आप यहां पर आते हो ना तो भूसरी यही लोकल चीजे भी हैं को आप एक्स्पोर कर सकते हो और समर्ज जी ने बहुत सारी इंफोमेशन अगर हम उस रोड की बाद करें तो वह कॉर्बेट का बुफर जोन मतलब अगर मैं कॉर्बेट की बाद करूँ जो में पॉर एरिया है वह है डिकाला जोन उसके अंदर आपके गॉर्मेंट एकुमेडेशन है ठीक है लाइक सुल्टान एफारेच गैरल यह उस जोन के अंद लास्ट माता आपके लिकाला जो वह एक कवर एरिया है आपको अंदर ही अपिर समोलेगा ठीक है उसमें दो तरह की सफारी जिसका अधे जिसका आपका साफनर प्रस्थन प्रस्न लगेंच है उसके पास आपकी जिपसी रहेगी purchases जिसका अधेशन नहीं वह वो कंटर सफार जोन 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 अभी एक न्यू जोन ओपन हुआ है अभी हम आपको आगे दिखाएंगे गर्जा देवी जोन अब यह नू जोन में कोई लिमिट नहीं है जैसे बिजरानी जोन की बात करूं तो 30 गारी मॉनिंग जाती है 30 गारी इवनिंग जाती है अच्छा सेम जिडना म अपकी 15 गारी मॉनिंग जाती है 15 गारी मॉनिंग जाती है अच्छा आप लोग सोच रहो कि मैं घर से तो अकेले निकला था और अचानक से यह कौन आगे साथ में और मैं गारी में कैसे आ गया तो मैं थोड़ा सा बेक्ग्राउंड जैसे कि मैं आपको पहले बिताया था कि म मतलब तकड़ी वाली समझ लो और काफी फ्रिक्वेंसी मैच वी तो यह भी घूमने के शौकीन है तो इन्होंने बोला कि चलो मैं आपको help कर देता हूं explore करने में इतना मुझे भी information नी थी रामनगर के बारे में तो इन्होंने अपनी गाड़ी में मुझे invite किया और मुझे क सुनने को मिलने वाले